भगवान बुद्ध ने गुड़ खाने का नियम क्यों जारी रखा? उस समय गुड़ होता था, गुड़ बनता भी था ये कहानी जो बहसज्य खंडख है, जो बहसज्य वाला खंड़ है, यानि उसका जो वर्ग है, उसमें महावग्ग के अंदर है वहाँ से ये कहानी है, एक वार कंखा रेवत जो भिक्कुते थेर थे, वो अपने जो साथ हैं लोगों के साथ में जा रहे थे और सावित्ती से राजगीर जा रहे थे तो सावित्ती से राजगीर काफी दूर है रास्ते में बहुत सारे प्राप पड़ते हैं बीच-बीच में रुख रुख कर रुख रुख कर पहला लाना जाना होता था अपने संगर के साथ में अपनी परिशत के साथ में तो उन्होंने देखा कि रास्ते में गुड़ बना रहे हैं कुछ तसक, कुछ किसान गुड़ बना रहे हैं तो गुड़ तब गन्य से या किसी और चीज से जो बनता था जिसमें ग्लुकोज होती हो, शक्रा होती हो तो वो उसको गरम करके आज ही की तरह है जैसे आजकल गुड़ बनता है, ऐसे बना रहे थे तो देख रहे थे कि उसमें वो आटा भी मिला रहे हैं और राख भी मिला रहे है बैठे होंगे आराम से सारा संग बैठा होगा जहां गुड़ बनना होगा, क्योंकि यात्रा पैदल होती थी तो ठक जाते थे, तो उन्होंने पूरा ध्यान से देखा कि इसमें गुड़ बनाने वालों ने आठा भी डाला और राक भी डाली, ऐसा देखकर उन्होंने थोड़ा संसे हो गया उनको कि ये तो गुड़ खाने लायक नहीं है, ये तो अन्युक्त है, अन्य का मतलब है कि इसमें दाने, इसमें चावल या इसमें भोजन पड़ा हुआ है, उसको वो अन्य मानते थे, अन्य बोलते हैं पाली के अंदर, इसमें अन्युक्त है, और ये अविहित है, अविहित का मतलब होता है कि उस तरह से क बिक्कु का नियम है कि बिक्कु अगर सन लाइट बिल्गुल उपर होता है, सन सर के उपर होता है, तो उसके बाद भोजन नहीं करते, अन नहीं खाते, हाँ साम को वो थोड़ा सा गुड जरूर लेते हैं, ताकि उनका साम का दिन पूरा कट जाए, तो इसलिए वो गुड खा करेंगे, क्योंकि इसमें अन्र पड़ा हुआ है, और इसमें ये खाने लायक नहीं है, ये बात भगवान बुद्ध के पास आई, कि उन्होंने अपनी परिशत को और खुद को गुड खाना बंद कर दिया है, और वो गुड भी नहीं खाते, तो भगवान बुद ने पूरे गुड को बादने के डाली जाती है, तो फिर तो वो गुड का हिस्सा हो गई, तो भिक्कु संग ने कहा कि हाँ वो गुड का हिस्सा हो गई, तो वो गुड हो गई, तो उन्हों कहा कि मैं अलाव करता हूँ आपको, आपको अनुमत ही देता हूँ, कि आप गुड को खा सकते दोपैरबाद में, यानि दोपैरबाद में जो अलपाहाल लेते हैं विक्रू उसमें खा सकते हैं, यह अन नहीं है, यह भोजन नहीं है, तो यहाँ उन्होंने फिर गुर्व को अलाव किया, गुर्व समय बनता था, इसको गुर्व को आधा ले ओडे कर के गुल्ड बात में बना है, इसको गुल्ड करके बोलते हैं, गुल्ड यासे सोडस होता है, यासे गुल्ड होता है तो एक बात ध्यान देने की यहाँ बड़ी important है कि भगवान बुद्ध किसी भी नियम के पिर्ती बहुत ज़्यादा कठोर नहीं है अंदवक्त नहीं है wisely यानि प्रग्या के साथ समझ के साथ में वो लेते हैं क्योंकि जो परियत्ती होती है परियत्ती क्या होती है जो सिध्धांत होता है, जो मेमोराइज क्या होता है और जो पठी-पत्ती होती है पठी-पत्ती का मतलब applied जो लागू किया है, जो प्रैक््टिस किया है, उसमें वो अंतर को समझते थे, कि जो भिकू है, उसको 12 बवज़े के बाद में, खाना नहीं खाना है, जो भारी खाना है, क्कूछ के विपसा नहीं करेगा, उसको जlorुत में यहीं है, मोटा हो जायेगा, और उसे अलपाहार की भी आवशकता है तो इतना चाहिए जो रात को उसको नींद आ जाए कभी भूख के मारे नींद मिन आए तो उन्होंने गुड खाने का या नीवू पानी पीने का या जो नारील पानी पीने का अगर हमाँ अबिलेबल है तो ये नियम उन्होंने बनाये थे जो छोटे से अलपाहार के हैं लोग लेते थे तो गुड लेते थे क्योंकि गुड यादा अविलेबल था तो गुड में अन देखके जो कंखा रेवत थे वो तो हाड़न फास्ट होगे उन्हों का नहीं इसमें तो अन्ह है हम तो खाएंगे नहीं वो तो पूरी तो ऐसे सक्त होगे कि नहीं नियम बताया अन नहीं खाएंगे मगर बगवान बुद्धन नियमों के परती सक्त नहीं है वो ये देखते हैं कि नियम बनाया किसली है नियम इसलिए बनाया है कि खाना कौन सा खाना है कौन सा नहीं खाना है आटा और राख अगर उसमें नहीं मिलाएंगे तो गुड़ बनेगा नहीं गुड़ बनेगा नहीं तो गुड़ाएंगा नहीं तो खाएंगे कैसे तो आटा इसलिए नहीं मना किया था कि आटा खाना या एक भी अन्न का दना आएगा तो वो हमारा कहीं कुछ भंग हो जाएगा अगर भिक्कु दुपैरबाद में अन्न खा भी लेता है तो उसका अरत पति या सोता पति या सोता पति पन या जो वो सगदा गामी है या जो वो भिक्कु है वह कोई भंग होने वाला नहीं है क्योंकि अगर वो बीमार है तो खा सकता है अगर सुबह से उसने कुछ नहीं खाया तो जो मिलेगा खा सकता है मिया में ये सुचारो रूप से जीवन को चलाने के लिए धम को चलाने के लिए है लोग इतने ज़्यादा धम भीरू हो गए कि वो एक-एक सब्द को एक-एक सब्द की ऐसी व्याख्या करते हैं कि नहीं ऐसा है तो ऐसा है वोई कंखा रेवत ने किया कंखा रेवत ने कहा कि इसमें अन पड़ा है तो हम खाएंगे नहीं क्योंकि अन ने के लिए मना किया है तो भगवान कहते हैं कि अन ने के लिए मना नहीं किया है मना किया है ज़्यादा भुज़न करेंगे तो आप बीमार पड़ जाएंगे उसका कोई फाइदा ने रहेगा मोटे हो जाएंगे इसमें ये मना किया है गुड़ खाने के लिए अलाव किया है ताकि आपका जीवन चलता रहे अगर इसमें थोड़ा आटा मिला हुआ है तो यह अन नहीं होता है यह गुड़ की प्रिकरिया है इसमें बनाना है तो यह बात सब को महां समझाई और उनोंने सारा निर्णय जो लिया वो भिक्कू संके द्वरा लिया है भिकू संके साथ में क्योंकि वो खुद भी एक भिक्कू है वो उस डिसीजन में सामिल है इसलिए चुकि वो सबकी सभा को सभापती के रूपर देख रहे हैं निर्णय जो आता है वो सभा से आता है, संग से आता है, भगवान बुद्र ने सारे नियम सभा में ही लिए है, बहुत सारे नियम है जो विनय में आते हैं, मैं धिद्रे करके आपको बता रहा हूं और बताऊंगा, और भी लोगों से निविदन है कि विनय को पढ़े, विनय क अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे बेचला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसर लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान की चलाएं क्योंकि धम सफका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संखन शरनं गचाने पतं शरनं गचाने संखन शरनं गचाने संखन शरनं गचाने